इजराइल और फिलिस्तीन के बीच जो युद्ध चल रहा है उसमें फिलिस्तीन की रणनीति अब काम कर रहा है। जहां खाड़ी देशों ने प्लान बनाया था कि अमेरिका को इस युद्ध से साइड करेंगे और इजराइल के पेट पर लात मारेंगे, और वो कामयाब होता दिख रहा है। अब इस युद्ध में यमन सीधे सीधे कूद गया है। इजराइल के जितने मालवाहक जहाज दुनिया भर से आ रहे हैं, उसकी जो रोजी रोटी का मेन जरिया है उसको लाल सागर में यमन के लड़ाके हूथी निशाना बना रहे हैं और इसके बाद इजराइल छटपटाने लगा है। वहीं ग्राउंड पर गजा पट्टी में इजराइल के लड़ाके लगातार मारे जा रहे हैं, उसके टैंक उड़ाए जा रहे हैं। और गनीमत तो अब ये है कि खुद HAMAS हिजबुल्लाह के जो मिसाइल है, जो उसके रॉकेट है, वो अब इजराइल में गिरने लगे। और ये तस्वीरें देखिए किस तरह से इजरायली घर छोड़कर भाग रहे हैं। नमस्कार, मैं shambhu kumar singh और आप देख रहे हैं national dastak. कहां इजराइल को गुमान था कि वो फिलिस्तीन को मसल देगा, चुटकियों में मसल देगा, दो चार दिन में उसे निपटा देगा। ठीक उसी तरह से जैसे रूस को गुमान था कि यूक्रेन को मसल देगा, चुटकियों में मिला देगा। लेकिन रूस जिस तरह से यूक्रेन में नहीं जीत पाया, अभी भी वो युद्ध चल रहा है और रूस को सबसे ज्यादा उसके सैनिक मारे जा रहे हैं। इसकी वजह जानते हैं क्यों है? दरअसल यूक्रेन के साथ पूरा यूरोप खड़ा हो गया था, अमेरिका खड़ा हो गया था, नेटो खड़ा हो गया था और उसकी हथियारों की सप्लाई बढ़ा दी थी, जिसके बाद कमजोर देश यूक्रेन को हथियार मिलने लगे और उसके लड़ाकों ने कहर बरपाना शुरू कर दिया। ठीक यही पॉलिसी अब इजराइल के खिलाफ खाड़ी देश और खुद रूस और चीन, ईरान अपना रहा है। जिस तरह से यूक्रेन को हथियारों की सप्लाई हुई थी, उसी तरह से अब HAMAS को हथियारों की सप्लाई हो रही है। लेकिन यूक्रेन के साथ लड़ने के लिए कोई भी यूरोपियन देश नहीं आया, अमेरिका नहीं आया, नेटो नहीं आया, क्योंकि रूस से कोई पंगा नहीं पालना चाहता था। लेकिन यहाँ इजराइल इतना किस्मत वाला नहीं था, जहां यूनाइटेड नेशन में एक सौ तिरपन देशों ने वीटो पावर का इस्तेमाल किया, वोटिंग की कि इजराइल युद्ध रोक दे, उसमें भारत भी शामिल है। भारत भी फिलिस्तीन के साथ वोट कर रहा है। लेकिन फिलिस्तीन इस बार खाड़ी देशों का समर्थन मिल रहा है उसे, साठ के करीब खाड़ी देशों का। और उसके जो पड़ोसी देश है, खासकर लेबनान जिसके लड़ाके हैं हिजबुल्लाह, खासकर यमन जिसके लड़ाके हैं हूथी, और HAMAS खुद भी, जॉर्डन, सीरिया, तुर्की, तो सारे मुस्लिम कंट्री, खाड़ी देश कंट्री और पूरी दुनिया में जिस तरह से फिलिस्तीन को समर्थन मिला, उसने उसके आत्मविश्वास को भर दिया है। और अब तो इस युद्ध में ऐसा समय आ गया है कि इजराइल को न उगलते बन रहा है न निगलते बन रहा है। खुद सोचिए, आज एक अद्भुत घटना हुई और इजराइल के लड़ाकों ने, सैनिकों ने अपने ही इजरायली बंधकों को मार गिराया, जिसके बाद खुद तेल अवीव में प्रदर्शन शुरू हो गए हैं। वही हिजबुल्लाह के रॉकेट जो हैं वो लगातार सैनिकों पर गिर रहे हैं, इजरायली सैनिकों को नेस्तनाबूद किया जा रहा है, HAMAS मार रहा है। और सबसे बड़ी बात है कि इजराइल की अर्थव्यवस्था चौपट हो रही है। HAMAS के पास और फिलिस्तीन के पास खोने के लिए कुछ भी नहीं था। वो किसान लोग थे, वो उनके पास न तो दुनिया भर से व्यापार था, उनके पास न तो हथियार था, न मिलिट्री थी, न आर्मी थी। मेहनत कश लोग थे, दुकान चलाते थे, खेती करते थे, किसान थे और उसी से उनका जीवन चलता था। उस पर भी इजराइल की नज़र थी कि उनकी ज़मीनों पर कब्जा कर ली जाए। और लगातार 75 सालों से इजराइल थोड़ा थोड़ा करके हमला भी करता था और मीडिया के दम पर, जैसे भारत की जो मनुवादी मीडिया है वो यहाँ के दलित पिछड़े आदिवासी किसानों को किस तरह से दोषी साबित कर देती है और दुनिया मान लेती है, भारत के लोग मान लेते हैं। ठीक उसी तरह से इजराइल जो है वो अब तक फिलिस्तीन को आतंकी कहता था, HAMAS को आतंकी कहता था, क्योंकि उसके पास मीडिया की ताकत थी। लेकिन सोशल मीडिया ने पूरा खेल पलट दिया। सोचिए, अल जजीरा के एक कैमरामैन और रिपोर्टर भी मारे गए हैं। वहीं सोशल मीडिया पर कैसे आप रोक लगाएंगे? फेसबुक है, एक्स है, यूट्यूब है, उन पर हकीकत सामने आ गई और दुनिया को पता चल गया कि इजराइल निर्दोष लोगों को मार रहा है। सबसे बड़ी विडंबना यह है कि इजराइल अपने सैनिकों के मरने वालों का नाम तक नहीं बता रहा है, उनकी संख्या नहीं बता रहा है, क्योंकि उसे लगता है कि इससे गलत मैसेज आएगा। ठीक यही हालात दूसरे विश्व युद्ध में हिटलर की थी। वो युद्ध हार रहा था, दुश्मन उसके घर तक पहुंच चुके थे, उसके बाद भी उसका जो गोएबल्स मीडिया था वो कहता था कि नहीं, हम युद्ध जीत रहे हैं, और नतीजा क्या हुआ आपके सामने है। यही स्थिति हो रही है समझिए कि इजराइल के साथ। अभी भी इजराइल इस युद्ध में हार मानने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन सोचिए कि यमन के लड़ाके लाल सागर में एक भी इजरायली जहाज को पास ऑन नहीं होने दे रहे हैं। वो लगातार उस पर हमला कर रहे हैं और उसका, उसको जला रहे हैं। यमन सीधे सीधे इस लड़ाई में है। वहीं फिलिस्तीन के जो लड़ाके हैं HAMAS, वो सीधे सीधे इजरायली सैनिकों पर अब भारी पड़ रहे हैं। गजा पट्टी को मलबे में तब्दील कर दिया गया है, वेस्ट बैंक को मलबे में तब्दील कर दिया गया है और उसी मलबे को आर लेकर टनल उन्होंने पहले से बना रखा है। खबर आई कि इजराइल टनल में पानी छोड़ेगा, उल्टे उन्होंने तेजाब डाल दिया जिससे इजरायली फौज ही जलने लगी। तो लगातार जिस तरह से अन्याय का अंत हो रहा है और इस युद्ध में दो महीने से ज़्यादा के युद्ध में इजराइल की बर्बादी अब शुरू हो चुकी है। HAMAS को जितना बर्बाद होना था, गजा को जितना बर्बाद होना था वो हो चुके हैं, लेकिन अब एक मजबूत देश इजराइल जो है वहाँ भगदड़ मच रही है और अब पूरी दुनिया को लग गया है कि बेंजामिन नेतन्याहू अपनी सत्ता बचाने के लिए इस युद्ध को आगे बढ़ा रहा है। हर रोज कम से कम दर्जन भर टैंक उड़ाए जा रहे हैं, दर्जन से ज्यादा इजरायली फौजों की हत्या हो रही है। और अब तो HAMAS, हिजबुल्लाह और हूथी के जो लड़ाके हैं, जहां हूथी जो है वो पानी में मोर्चा संभाले हुए है, एक भी जहाज को वो इजराइल के पास नहीं जाने दे रहा है। या तो उसके रूट बदलवा रहा है या उसको आग लगा रहा है, उस पर हमले कर रहा है। वहीं HAMAS जो है वो ग्राउंड पर लड़ रहा है, वो ग्राउंड जीरो पर लड़ रहा है, वो जो गुरिल्ला युद्ध है उसमें लड़ रहा है और इजरायली सैनिकों के को मार रहा है।
वहीं जो हिजबुल्लाह है वो मिसाइलें दाग रहा है, वो रॉकेट दाग रहा है। और सोचिए कि किस तरह से तीनों मोर्चों पर लड़ाई चल रही है और इजराइल फंसता जा रहा है। नतीजा ये है कि अब इजराइल के जो पत्रकार हैं, इजराइल की जो मीडिया है, वो भी बेंजामिन नेतन्याहू के खिलाफ है। सोचिए, एक शख्स जो सनकी शख्स है, जो तानाशाह है, उसने अपनी सत्ता बचाने के लिए किस तरह से युद्ध में धकेल दिया। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि आज भी HAMAS, हितू और हिजबुल्लाह जो है वो सिर्फ इजरायली सैनिकों पर हमला कर रहे हैं, उनके अड्डों पर हमला कर रहे हैं। वहीं इजराइल अभी भी निर्दोष लोगों को मार रहा है, स्कूल के बच्चों को मार रहा है, अस्पताल में मरीजों को मार रहा है, क्योंकि वो हार रहा है ग्राउंड पर। तो युद्ध का मतलब होता है सेना सेना की लड़ाई, लेकिन यहाँ इजराइल की नज़र में फिलिस्तीन इंसान ही नहीं है, फिलिस्तीनी नागरिक ही नहीं है, क्योंकि एक तानाशाह राष्ट्रवाद के नाम पर अपनी सत्ता बचाना चाहता है और वो अपने पड़ोसी देश पर कब्जा करना चाहता है। दरअसल जब सत्ता का नशा इतना हावी हो जाए कि जब सत्ता सत्ता के लिए तानाशाह हो जाए तो तानाशाह के पास दो ही रास्ता होता है कि जनता को युद्ध में धकेल दो या धर्म की अफीम चटा दो। ये धर्म की अफीम तो वो इजरायलियों को चटा नहीं सकते क्योंकि वो पढ़े लिखे हैं, उनको राष्ट्रवाद के नाम पर युद्ध में धकेल दिया, लेकिन अब इजरायलियों का नशा टूट रहा है और वो बेंजामिन नेतन्याहू के खिलाफ हो रहे हैं। लगभग दुनिया को पता चल गया है कि इस युद्ध में अगर सबसे बड़ा कोई अपराधी है तो वो बेंजामिन नेतन्याहू है। दरअसल ये पूरा मामला जोड़कर देखा जा रहा है, बेंजामिन नेतन्याहू के खिलाफ लगातार महीनों तक राजधानी तेल अवीव में प्रदर्शन चल रहा था क्योंकि बेंजामिन नेतन्याहू सुप्रीम कोर्ट पर कब्जा चाहता था। उसके बाद वहां के नागरिकों ने विरोध प्रदर्शन शुरू किया, उसके बाद HAMAS के रॉकेट हमले से ये पूरा युद्ध शुरू हो गया। लेकिन इस बार फिलिस्तीन और HAMAS मन बना चुका है, पिछले 75 साल की लड़ाई का वो खात्मा चाहता है और वो चाहता है कि इस बार लड़ेंगे या आज़ाद होंगे। और इस आज़ादी की लड़ाई में इस बार सबसे अद्भुत है कि इतना HAMAS को समर्थन, फिलिस्तीन को समर्थन शायद ही दुनिया में कभी मिला था। खाड़ी देश और दुनिया के एक सौ तिरपन देश जो हैं वो सीधे सीधे फिलिस्तीन के साथ खड़े हैं और पहली बार इजराइल अलग थलग पड़ गया। और सवाल ये है कि जो आतंक समझा जाता था HAMAS को और फिलिस्तीन को, उसके साथ उसके पड़ोसी देश जो हैं वो कदम से कदम मिलाकर इस युद्ध में लड़ रहे हैं। और यही है इजराइल की हार की वजह और HAMAS की जीत का असली कारण, क्योंकि दुनिया उसकी मदद कर रहा है, हथियारों की सप्लाई हो रही है, क्योंकि बेंजामिन नेतन्याहू की करतूत दुनिया को पता चल गई है और इस सब की वजह है सोशल मीडिया। लेकिन एक बात जो खास है, सोचिए कि HAMAS, हितू और हिजबुल्लाह जहां इजरायली सैनिकों को निशाना बना रहे हैं, वही हारी बिल्ली खंभा नोचे इजराइल जो है वो निर्दोष लोगों पर बमबारी अभी भी कर रहा है, उनको मार रहा है। लेकिन अब जो फिलिस्तीनी है, जो HAMAS है, जो हिजबुल्लाह है, जो हूती है, वो किसी कीमत पर इजराइल के साथ अब पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है और इस युद्ध का अंत जीत के रूप में होगा, फिलिस्तीन को आज़ादी मिलेगी। लेकिन सवाल है कि एक ताकतवर देश इजराइल की बर्बादी दुनिया देख रही है। इसलिए मैं कह रहा हूं, अगर आप ताकतवर हैं लेकिन अगर आप आतंक करते हैं, अगर आप इंसानियत के खिलाफ हैं, मानवता के खिलाफ हैं, तो देर सवेर आपका अंत होगा, क्योंकि सत्यमेव जयते, सत्य की जीत होती है। और आज दुनिया मान रही है कि फिलिस्तीन के साथ, HAMAS के साथ अन्याय हो रहा है और इजराइल की हार होती दिख रही है। जो इजराइल ताकतवर था, जिसके पास आयरन डोम रडार था, पायलट जे, जेट, जेट था, लड़ाकू विमान थे, आर्मी थी, वो सब धरा का धरा रह गया। और ग्राउंड पर तीस हजार सैनिक जो इजरायली हैं वो मौत के मुंह में समा चुके हैं और रोज़ दर्जनों सैनिक मारे जा रहे हैं। जहां आम फिलिस्तीनियों को मारा जा रहा है, वहीं फिलिस-, HAMAS, हिजबुल्लाह और हूती सैनिकों को मार रहे हैं। इसलिए दुनिया जो है वो फिलिस्तीन के साथ खड़ा है। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।